कुछ लोग ऐसे होते हैं जो दवाई नहीं खाना चाहते हैं बिलकुल ऐसे लोग होते हैं तो अगर आपको भी ऐसा है कि स्टमक जौन मेंसी तो आपको डाइट कंट्रोल में जिसको क्यたे हैं जो डाइट्त को लेनी उसको कहते हैं पिल्लाज ब्लाज़ेक में फिकलीट नहीं है इसका प्लान भी के लिएरिया डाइट नहीं है स const इन सब को ठीक कर सकती है और ब्लांड डायट ही जादा तर लोगों को दी जाती है किसी प्रकार के इंटस्टाइन या स्टमक के ऑपरेशन के बाद आपको याद रखना है ब्लांड डायट में कई सारे फूड होते हैं जो के सॉफ्ट होते हैं हमें हाड फूड नहीं लेना हमें सॉफ्ट फूड लेना है हमें नॉन स्पाइसी फूड लेना है और लो इन फाइबर हाइबर नहीं लो फाइबर फूड लेना है राइट सो अगर आप ब्लांड डायट में हैं स्पाइसी नहीं लेंगे फ्राइड फूड नहीं खाएंगे र और आपके डॉक्टर आपको इस तरीके के फूड में नॉर्मल फूड में कब शुरू करना है वो आपके सिम्टम ख़दा मुने के बाद डिसाइड कर सकते हैं तो यह फूड इस इंपोर्टन अगर आप यह भी डाइट ले रहो ब्लाइट ले फिर भी इंपोर्टन है कि आप अपने नॉर्मल बैलेंस करें जो रिक्वार्मेंट है उसको पूरा करें हल्दी इन्रिक्वार्मेंट जो है सो फूड क्या क्या कह सकते हो समझ लो लिख के रख लो पैन पेपर ले लो वटेवर वीडियो को रिकॉड कर लो आई डोंट कैर ठीक भूलना नें ओके फूड द नहीं लेना फुल क्रीम भी लेना काव मिल्क भी लेना अगर इनमें से ले रहे हो तो इसमें से दो बारी दो बारी उबाल के मलाई निकाल कर फिर ले ना प्रूट्स या वेजिटेबल्स डिरेक्ली नहीं खाना उसकी जूसिस के थाथ आप वह उसकी जो आती ना स्मूदी ले सकते हो ताकि आपको थोड़ा सा फाइबर मिले बहुत ज्यादा नहीं लेना लेका ब्रेड खा सकते हो च्रेकर जो आते हैं उपर से दूद में डालके खाने वाले जो आपके सीरियल से ले सकते हो पास्ता खा सकते हो आप क्या ले सकते हो तो सिंपल सिंपल लीन केंडिंडुरी juga किलो करे रिल कर के नहीं पैट में अपना नेक्षा खाशा आयल होते है अपने स्टीम बेक और घ्रिल है तो तो पक जाता हैथा एक्ष्टा हुल नहीं डालना ठीक है है या फिर कम डालना ठीक है उसके अलावा आप क्या ले सकते हो पीनट बटर ले सकते हो क्रीमी वाला पीनट बटर ले सकते हो पुडिंग या कस्टर्ड ले सकते हो अंडे खा सकते हो टोफू खा सकते हो और स्ट्रॉंग नहीं लाइट वाली हलकी चाय ले सकते हो लाइट टी ले सकते हो ग्रीन टी ले सक करेंगे क्या वाइड करेंगे पाट वाली डेरी फूट जबने विप्ट क्रीम हाइप आइस क्रीम नो राइट स्ट्रॉंग वाला चीज नहीं खाना है रॉ सब्जियां नहीं खानी है वेज़िटेवल जिससे गैस बनती है ब्रॉकली कैबेज कॉली फ्लावर कुकंबर किसी क कि यह ब्लाइट यह नहीं खाना है लाइट ऑफ़ीज़ीज के लिएंगेट वाले ब्रेट कुछ दिनों के लिए बट कुछ दिनों के लिए कुछ भफतों कुछ महीनों के लिए because that takes time right यहां पे चाला हो गया तो यहां से खालोगे कि इसको touch ना करें लेकिन पेट में चाला हो गया तो उसको तो touch करेगा na food so everything you eat will touch your ulcer your astritis your whatever it is so you need to go on a bland diet for at least few weeks, 2-4 हफते at least right फिर उसमें अचार नहीं खाओगे कोई sauces, उल्टी सीधी sauces नहीं खाएंगे, उसमें भी spices नहीं खाएंगे, hot paper garlic वो सब चीज़े नहीं डालनी है बहुत सारी sugar वाली चीज भी नहीं बहुत सारी meaty चीज भी नहीं खानी है उससे भी acid बनता है, बहुत ज्यादा secret होता है seeds या nuts नहीं खाने है seeds या nuts नहीं खाने है और बहुत ज्यादा smoked वाला जो highly seasoned वाला meat होता है fish होते एकदम ही ज्यादा right टिकका, chicken टिकका ये टिकका और वो तंदूरी घम खतरनाक तरीके से marinated वैसे चीज़े नहीं खानी fried food नहीं खानी alcoholic beverages या drink with caffeine नहीं खाना है, remember all these things, bland diet is a treatment diet it's not a way of lifestyle, you have to get back to a balanced normal diet later, but bland diet is a treatment इसके अलावा other tip इन सबसे जरूरी चीज़े, कुछ तरीके की दवा अवाइड करनी है, painkillers gruffin, aspirin, paracetamol, avoid करनी है मतलब, कम लेनी है जरो पढ़े, तो लेनी है, right ऐसा नहीं की बुखार आया है, तो सर ने बोला मैं नहीं ले सकता है not like that, right, be logical, talk to a doctor then, diet में और क्या चीज़े very very important, eat small frequent meal, एकदम भका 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 पेट नहीं भरना है छोड़े छोड़ा खाना है, दिन भर थोड़ा थोड़ा खाते जाए, 3-4 चार घंटे के gap में chew your food slowly and chew it well, very important भाई, चबा के खाना है, because it should be very very soft, और पतला करके भेजना है उसको पानी बना के भेजना है drink your food क्यों बोलते हैं, drink your food very very thing, उसको चबा चबा के खाना है cigarette बीडी बन करना है और खाना खाने के 2 घंटा पहले तक नहीं खाना है, मतलब खाना के 2 घंटा रुखना है, फिर लाके लेटना है, वाईसी जाके नहीं लेटना, do not lie down or do not bend down immediately after food एक से दो घंटे तक, उसके अलावा थोड़े बहुत, जो जो टू अवोईड वाले food बताए गए है, उसमें से जो food वो नास हाए, जो specially जो आपको दिक्कत करते हैं, आपको पता ही है और साथ में जिनको इस तरह का रिफलक्स होता है, वो पानी धीरे धीरे पी है, उससे भी फाइदा होके एकदम से पेड भरेंगे, इसके रिफलक्सली जस वापस रिगर्च कर सकता है so, if you follow all these things ये वाली bland diet, ये वाली जो diet है, इसको पैप्टिक अलसर diet बोलो, bland diet बोलो heartburn diet बोलो, gastritis diet बोलो, बहुत जोड़दार है, try करके देखे, you will feel a difference just by the diet, और अगर नहीं difference, then we have the medicines, right, medicines क्या है बात करते हैं, next session